बूर्णिंग स्टुडेंग तुडे आवर टॉपिक एज आज हमें वर्ट बैंक की हैव से एक ब्यूटिफुल फिश को कम्प्लीट करेंगे आज हमारा सब्जेक्ट है माई वर्ड का ओके प्रेप स्टुडेंट आप बोर्ड पर चेक करें एक ब्यूटिफुल सी पिच्छर और इसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को आज हमने डिस्क्राइब करने उनके बारे में डिटेल से हम लन भी करेंगे और राइटिंग बे करेंगे ओके आप सब कुछे पहले चेक करें तीचर के साथ रीड करें एवाई एई आई नमबर वान पर टीचर ने क्या नमबर टू ओके जी आई डबल एल एस गिल्स थर्ड पर टीचर ने क्या वर्ड राइट किया हुए माउथ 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 ओके नमबर फोर पर टीचर ने वर्ड बैंग पर क्या वर्ड राइट किया हुए तेल टी ए आई एल तेल ओके जो लास्ट वर्ड है टीचर यह तो था हमारा word band हमने सारे spelling को read कर लिये आपको पता है eyes किसे कहते हैं आप सब के पास beautiful eyes है teacher के पास भी और इस तरह animals की भी eyes होती है आप board पर check करें इस beautiful fish की भी eye है वाओ okay gills कि होते हैं फेप students gills के होते हैं fish के इस part को हम क्या बोलते है gills इस पार्ट को हम क्या बोलते है gills okay अब mouth किसे कहते हैं very nice fish का क्या है mouth यह इसके तुरु ईट करती है water drink करती है इसका beautiful सा mouth है ओके फिश के इस पार्ट को क्या कहते हैं यह तो बहुत ज़दा अच्छा सा पार्ट है इसका इस पार्ट को हम कहते हैं टेल फिश के इस पार्ट को हम क्या कहते हैं टेल ओके अब फिश के अंदर जो ब्यूटिफुल सी लाइंग सोती हैं इसको हम कौन सा पार्ट कहते हैं इस इस पार्ट का नीम है, scale, इस पार्ट का क्या नीम है, scale, ओके, अब हम राइटिंग करेंगे, सबसे पहले हम राइट करेंगे, इस बॉक्स पर, आप बोल्ड पर चेक करें, five boxes हैं, how many boxes, five, one, two, three, four, five, five boxes हैं, और हमने five की spellings लिखने हैं, और five parts ही fish के हमने describe करने हैं, okay, first part हमारे पास कौन सा है, इस पार्ट को हम क्या कियते हैं, fish के, scale, अब word bank में चेक करें, इचे ने, किस number पे scale राइट किया था, number five पे, हमने number five पे scale के spelling राइट किया थे, अब हम scale के spelling इस बॉक्स पे राइट करेंगे, s, c, a, l, e, scale, scale, okay, अब हम आगे हैं, two box पर, अब हम fish के इस पार्ट को describe करेंगे, fish का, इस पार्ट का क्या नहीं है, prep student, इस पार्ट को हम कहते हैं, tail, और teacher ने word bank में, tail के spelling, which number पे राइट किया है, tell me student, which number पे teacher ने राइट किया है, के number one पर tail के spelling है, no, number two पर, no, number three पर, no, हमने tail के spelling राइट किया है, number four पर, okay, अब हम राइट करेंगे tail के spelling, t, a, i, l, tail, t, a, i, l, tail, okay, अब हम number three box पर आगे, अब हम fish का third part को describe करेंगे, okay, fish के third part को क्या कहते हैं, fish के beautiful part को हम कहते हैं, gills, क्या कहते हैं, gills, okay, word bank में teacher ने gills के spelling, two number पर write के हैं, g, i, double, l, s, gills, g, i, double, l, s, gills, very nice, okay, अब हम four part पर आगे हैं, ओके, i के इस beautiful part को हम क्या कहते हैं, i, आप सब student को i के spelling आते हैं, prep student, word bank में हमने i के spelling किस number पर write की हैं, number one पर, अब हम write करेंगे i के spelling, e, y, e, i, okay, अब हमारे पस last part रहे गया, fish का, और वो कौन सा beautiful part है, mouth, वो कौन सा part है, mouth, और mouth के spelling पीचे ने word bank में किस number पर write की हैं, number three पे, m, o, m, o, u, p, h, mouth, okay student, आज हमने my world में, word bank की help से, fish के topic को, उसके parts को हमने describe किया, आपके five parts से fish के, हमने इंको one by one read भी किया, learn भी किया, आपको उर्दू में meaning भी दीचे ने बताएं, और हमने उसके साथ writing भी किया, okay student, do practice at your home, take care, allahafiz,